हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका। आज मैंने बनाई है कढ़ी। मैंने यहाँ आज बिना प्याज और लहसुन की कढ़ी बनाई है। तो इसके लिए मैंने ली है यहाँ दो गिलास छाछ। अब इसमें ऐड करूँगी मैं दो छोटे चम्मच बेसन। हमें यहाँ बेसन ज़्यादा यूज़ नहीं करना है। यदि आपने ज़्यादा बेसन यूज़ किया तो आपकी कढ़ी बहुत ही गाढ़ी हो जाएगी। यदि आप छाछ ज़्यादा यूज़ कर रहे हो तो बेसन भी आप उसी क्वांटिटी के अनुसार लें। अब इसमें ऐड कर रही हूँ मैं एक छोटा चम्मच मिर्च पाउडर, साथ ही में मैं ऐड करूँगी आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी हमें यहाँ कमी यूज लेनी है। अब इसमें एक ऐड किया है एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर। आप इसको स्किप भी कर सकते हो, डाल भी सकते हो। अब इसका अच्छा से मिक्स कर देंगे। अब गैस पे चढ़ा दी कढ़ाई। कढ़ाई गर्म होने के बाद में उसमें डालूँगी मैं एक आधा छोटा चम्मच सरसों का तेल। अब इसको इस तरीके से गर्म होने के बाद में इसमें ऐड करूँगी मैं जीरा, साथ ही मैं ऐड करूँगी राई। यदि आपके पास राई नहीं है तो आप यह सरसों का भी यूज कर सकते हो। इनको सुनहरा होने तक अब इसमें ऐड करूँगी साबुत धनिया और अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप डाल भी सकते हो, इसे स्किप भी कर सकते हो। अब इसमें ऐड किया है कटी हुई हरी मिर्च और अब इसमें ऐड करूँगी मैं छाछ और बेसन का पेस्ट। यहाँ ध्यान रखें, बेसन ये पेस्ट डालते समय गैस का फ्लेम लो रखें और इसको बराबर चलाते रहें, वरना ये फट जाएगा मिक्सर हमारा और हमारी कढ़ी का टेस्ट बिल्कुल ख़राब हो जाएगा। इस तरीके से इसका हम चलाते रहेंगे। यदि आपको यहाँ पे आपकी कढ़ी गाढ़ी लग रही है तो आप इसमें यहाँ पे पानी ऐड कर सकते हो और इसकी थिकनेस को कम या ज़्यादा कर सकते हो इस तरीके से। और इसको पकने देंगे, आधा घंटे तक पकाना है। इससे कढ़ी बहुत अच्छी बनती है। अब इसमें ऐड किया है मैंने कटा हुआ हरा धनिया और पिसा हुआ, बिल्कुल बारीक पिसा हुआ पुदीना। मैंने पुदीने को बिल्कुल मिक्सर में बिल्कुल बारीक पीस के इसमें मिला दिया है। इससे इसका कलर बहुत ही चेंज हो जाता है और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। इसको अब हम 10 मिनट और पकाएँगे। वैसे तो कढ़ी 10 मिनट में बन जाती है, लेकिन एक परफेक्ट और स्वादिष्ट कढ़ी बनाने के लिए इसे हम आधा घंटे तक पकाएँगे। और ध्यान रखें, कढ़ी में हमेशा नमक सबसे लास्ट में डालते हैं, तो यहाँ डाला है मैंने एक छोटा चम्मच नमक। इससे क्या होता है, कढ़ी का फटने का चांस कम होता है। ये बन गई हमारी परफेक्ट कढ़ी। मिलती हूँ आपसे एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.